sports से जुड़ी किसी भी छोटी या बड़ी अपडेट के लिए सब्सक्राइब करें स्पोर्ट्स तक और साथ ही किसी भी नोटिफिकेशन को पाने के लिए बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
नमस्कार, गुड इवनिंग, मैं हूं विक्रांत गुप्ता। अब तो थोड़ा सा इंतजार रह गया है, कुछ घंटे बाद ऑस्ट्रेलिया दौरे का आगाज होगा। पहले टी ट्वेंटी मुकाबला है, पहला कल Brisbane गाबा में खेला जाएगा। बड़ी बात यह है कि भारत के कप्तान ने आज कहा है कि कप लेने आए हैं, ये कप हमारा है। आखिरी बार जब भारत गया था ऑस्ट्रेलिया तो टी ट्वेंटी सीरीज तीन शून्य से जीत कर आया था। आज भारत ने अपने बारह खिलाड़ियों के नाम का ऐलान किया है और लगता यह है कि कुलदीप यादव, युजवेंद्र चहल और कृणाल पांड्या में से एक को बाहर बैठना पड़ेगा, बाकी टीम जो है वो तैयार है। आज क्रिकेट ऑस्ट्रेलिया ने यह भी साफ कर दिया कि स्मिथ, वार्नर और बैंक्रॉफ्ट पर से वक्त से पहले बैन नहीं हटाया जाएगा। जो कयास चल रहे थे, ऑस्ट्रेलियाई खेमे से आ रही थी आवाजें, वो खत्म हो गए हैं। अब भारत की सीरीज में ये तीनों खिलाड़ी नहीं दिखेंगे। कल है पहला मुकाबला Brisbane में, गाबा बड़ा ऐतिहासिक मैदान है, ऑस्ट्रेलिया को सूट भी करता है, लेकिन दिक्कत यह है ऑस्ट्रेलिया के लिए, एक उनके वार्नर, स्मिथ और बैंक्रॉफ्ट पर बैन लगा है और दूसरा उन्होंने अपने जो बेहतरीन तेज गेंदबाज हैं उनको टेस्ट सीरीज के लिए बचाने के लिए टी ट्वेंटी में आराम दिया है। साफ है कि ये टी ट्वेंटी सीरीज जीतने का फेवरेट भारत रहेगा। निखिल है मेरे साथ और कई दिन से हम इंतजार कर रहे हैं, दरअसल चार साल से ही इंतजार हो रहा है। वो ज्यादा टेस्ट सीरीज का इंतजार है, लेकिन आगाज टी ट्वेंटी से है। पहले तीन मुकाबले हैं, कल एक बजकर बीस मिनट में। भारत ने अपने बारह खिलाड़ियों का ऐलान किया है। मुझे लगता है कि कृणाल शायद खेलेंगे, चहल और कुलदीप में से एक बाहर बैठ सकता है।
मेरे को लगता है विक्रांत भाई शायद युजवेंद्र चहल बाहर बैठेंगे। कुणाल को आप इसलिए खिलाना चाहेंगे कि बैटिंग और जिस तरीके से उनकी फील्डिंग में योगदान रहता है टीम के लिए, कहीं ना कहीं अपना योगदान देने की उनकी पूरी कोशिश रहती है और यही एक बेहतर कॉम्बिनेशन होगा। तीन फास्ट बॉलर, एक ऑलराउंडर, एक फ्रंट लाइन स्पिनर कुलदीप, और ये एक अच्छा एक मुकाबला भी होगा कुलदीप के लिए, एक टेस्ट भी होगा। अच्छा उछाल प्राप्त करेंगे Brisbane में, तेज़ गति का विकेट है और जितनी रेवोल्यूशंस गेंद पे रहेंगी उनके पास दो तीन अलग अलग गेंदें हैं, विकल्प हैं किस तरीके से वो बैट्समैन को चकमा दे सकते हैं। और आपके पास एक फ्रंट लाइन बॉलर ऐसा है जो चार ओवर में आपको बीच में आके दो विकेट निकाल देता है, तो विपक्षी टीम अपने आप दबाव में रहती है।
अच्छा, ऑस्ट्रेलिया दबाव में रहेगा क्योंकि वार्नर और स्मिथ का ना होना। हालांकि देखिए, ऑस्ट्रेलिया ने अब अपने घरेलू सीजन में खेलना शुरू किया, साउथ अफ्रीका से हारे, लेकिन उनको अपने घर पर अंडर एस्टिमेट आप नहीं कर सकते। वार्नर स्मिथ का ना होना उनकी बैटिंग के लिए बहुत बड़ा झटका है। गेंदबाजी उनकी बड़ी मुकम्मल है, हम तो कह रहे हैं टेस्ट मैचों में, लेकिन उन्होंने टी ट्वेंटी में मिचेल स्टार्क, जोश हेजलवुड इनको आराम दिया। पैट क्यूमिन्स और नेथन लायन तो खैर इतना टी ट्वेंटी खेलते नहीं।
गेंदबाजी भी कमजोर है, बैटिंग भी कमजोर है। भारत फेवरेट है या भारत ही जीतेगा?
इसमें कोई दो राय नहीं है, भारत फेवरेट है। बीस ओवर के मुकाबले एक सौ बीस गेंदों का जो खेल होता है ना, उसमें आप किसी भी विपक्षी टीम को मतलब for granted नहीं ले सकते।
On the front foot. And as you rightly mentioned, it was on the short side of the boundary.
दबाव में ज्यादा टीम कौन सी है?
इसमें कोई दो राय नहीं, ऑस्ट्रेलिया। और मैं मानता हूं ऑस्ट्रेलिया के जो बैट्समैन है, एक नज़र उनकी I P L की Auction पे भी रहेगी, जिस तरीके से ग्लेन मैक्सवेल को बाहर कर दिया है, auction रहेगी, अच्छा प्रदर्शन करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि बीस बीस ओवर के मुकाबले में विश्व में कहीं भी मुकाबले होते हैं ना, हर खिलाड़ी जाके अपना ऐसा योगदान देना चाहता है कि वो छाप छोड़ना चाहता है कि जब I P L का ऑक्शन का समय आए तो वो उसकी आवाज़, उसका
Gee, that's a terrific shot. The back foot, this little bit of width, but how quickly it rocks on the back foot and beautiful use of hands. And using the pace, not trying to hit the ball hard.
सही बात है।
प्रदर्शन गूंजता रहे ताकि वो पैसे कमाए।
हालांकि आंकड़े ये बताते हैं कि टी ट्वेंटी में समहाउ मतलब Bharat का पलड़ा ऑस्ट्रेलिया पर भारी रहा है।
Sensational place on his legs. Excellent use of wrist.
अगर आप overall T twenty cricket Bharat Australia की उठाएं या फिर ऑस्ट्रेलिया में भी देखें, मतलब ऐसा अक्सर होता नहीं है कि किसी फॉर्मेट में भारत ऑस्ट्रेलिया में अपने रिकॉर्ड को ऑस्ट्रेलिया से बेहतर रखे, लेकिन ये टी ट्वेंटी में है। और इसकी बड़ी वजह यह भी है कि जब हम आखिरी बार गए थे दो हज़ार सोलह में, तो भारत उस टी ट्वेंटी सीरीज को तीन शून्य से जीत कर आया था। उसमें एक खिलाड़ी ने खेलना शुरू किया था अंतर्राष्ट्रीय cricket, उस खिलाड़ी का नाम है Jasprit bumrah. और आज Jasprit bumrah की कंधों पर भारत की गेंदबाजी अटैक है और ऑस्ट्रेलिया Jasprit bumrah से थर-थर कांप भी रहा है। अब जो भी नतीजा हो मजा तो आएगा, क्योंकि इंग्लैंड में, साउथ अफ्रीका में भारत ने अच्छा नहीं किया, यहां से अच्छा करना है। और टी ट्वेंटी शायद मौका भी है भारत के पास, क्योंकि भारत का पलड़ा भारी है। अच्छा, आज क्या है मुद्दा? आठ बजे हमारे यूट्यूब चैनल स्पोर्ट्स तक पर ही आपकी स्क्रीन पर है, ये प्रीव्यू है, आपके सवाल लिए जाएंगे। आपको क्या लगता है भारत जीतेगा, ऑस्ट्रेलिया जीतेगा, कौन सितारा रहेगा? आपको फटाफट सब्सक्राइब करना है स्पोर्ट्स तक को, यूट्यूब पर जाकर स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब करना है, अपने सवाल तैयार रखने हैं। आठ बजे उस एजेंडा में आप हिस्सा लीजिए।